आशक छी आहार न्यामद जन पती में पहार प्यामद दर्गम प्यामद या मुस्तफा या मुझतवा इरहं लना, इरहं लना तस्दुन नालबन हिंद ताज दारिक रा जान बंद है नबे मुक्त तारिक रा ऐ मालिक तेरे बंदे हम ऐसे हूँ हमारे करन मुल्क भर में गुजश्टा आठ जून से तमाम मजहबी मकामात पर इज़्दमाई अबादत के हवाले से हकूमत ने स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर एसोपी जारी कर दिये हैं मुल्क में मजहबी मकामात के दोबारा खुलनी पर लोगों में जोशो खरूश देखा जा रहा है और तक्रीबन धाई महीने के वक्वे के बाद लोग मसाज़िद, मंदिर, गुरद्वारे, गिरजागर और दीगर मजहबी मकामात पर इज़्दमाई अबादत करने में मस्रूफ हैं हकुमत ने इबादत गाहूं को खोलने के हवाले से स्टैंडर्ड ओपरेटिंग प्रोसीजर एसोपी जारी करते हुए 65 बर्स से स्यादा उम्र के भुजर्गूं और 10 बर्स से कम उम्र के बच्चों के इलावा हामिला खवातीन को भी घर पर रहने का मश्वरा दिया है हिंदोस्तान के कोने कोने में भायचारा, हम आहंगी, मजभी रवादारी और अखवत औ हमदर्दी के पहते चश्में इनसानियत को सेराब कर रहे हैं, लहाज़ यहां फिरक परस्तूं के लिए कोई जगा नहीं है क्योंकि इस मुल्क के दस्तूर ने जहां मजभी आजादी के साथ जीने का हक दिया वही सूफी बुजरगान दीन की अता की हुई इसलामी तालिमात ने दिलूं के गुप अंदेरों को मिटा कर उन में महबबतों के चरागों को रोशन किया जो आज भी फिरोजा है करोना वाइरस के चलते हुए इस वक्त जो है वो सारी जिजमे में मजभी मकामातें तक्रीबान बन थे गिने चुने गिंती के चंद लोग आते थे लेकिन अब एड्मिनिस्टेशन के तरह से इजास्त मिल गई है और बजबता तोर पर लोग यहां वो आ रहे हैं यहां पे अब इहत्याती तदाबियर का ख्याल रखते हुए इसकुर भी आप देखेंगे कि हमने कालीने वगारा सारी की सारी यहां से उठा दी है वक्तन फक्त मस्चट की जो ऑफ़ाई सुधाई का इहत्माम किया गया है तो रहती रहती है तकरिबन हर दें और उसके इलावा हम अल्ला तबारक वाताला की बारगा में दौादों हैं कि अल्ला तबारक वाताला जज़ वाज़ जज़ सारी आलमी इन्सानियत को गुभाई मारस से निचात अताफा जुमु कश्मीर में अब सभी मख़भी मकामात दोबारा खूल दिये गए हैं जहां पिरवर कहलाने वाली वादिय कश्मीर में सूफी बुजरगान दीन की जियारत गाहूं पर जायरीन हाजरी दे रहे हैं वहें मंदिरों के शहर जमू में लोग मंदिरों पर हाजरी दे कर मुहलिक वबा कुरोना वाइरस से निजात के लिए दौाएं भी माग रहे हैं मजभी मकामात पर हाजरी देने और इबादत करने के हवाले से हुकूमत ने इस हवाले से तफसीली SOPs जारी किये हैं इसमें कहा गया है कि तमाम मजहभी मकामात के में गेट पर सैनिटाइजर रखने होंगे और लोगों को थर्मल स्क्रीनिंग लाजमी होगी सिर्फ उन लोगों को इभादतगाहों के अंदर दाखिल होने की इजासत मिलेगी जिन में कोरोना वाइरस की कोई इलामत नहीं पाए जाएगी तमाम लोगों को मास्क और फेस कवर करना लाजमी होगा मौजूदा वबाई बिमारी के फैलाव का बढ़ा सबब तमाम माहरीन की राए के मताबिक और अमूमें तजुर्बे की बिनाब पर यही है कि ये बिमारी एक दूसरे के मेल जोल के नतीजे में फैलती है कि मिलना जुलना जहां भी पाया जाए वहां मतासरा शख्स से दूसरे अफराद के अंदर इसके जरासे मुन्तकिल होने के तकरीबन यकीनी खतरात होते हैं इसलिए इससे बचाओ की एक एहम तरीन तदबीर इखतलात और मिलने जुलने को कम से कम करना है मंदर खुल गया है मंदर मस्चिदें खुल गया है गुर्दवारे गिर्जागर सब आपनी जगा अपने तरीके से पूजा कर रहे हैं तो हम पूरे वर्टवरे के लिए प्राथना करते हैं कि ये बुमारी को दूर करें और सारे स्वास्त रहे हैं सारे सकुष रहे हैं और गुर्वमिट का बहुत शुकर्या करते हैं जोने आज मंदर बगयरा सब कुछ खुल दे अगर्चे मौशी सरगर्मियों को जारी रखने के लिए लॉकडाउन का सिलसला आहिस्ता आहिस्ता मरहलवार बुनियादूं पर खत्म किया जा रहा है ताहम आलमगीर वबा अब भी है और खत्राद भी ऐसे में एहतियाती तदाबीर अपनाना वक्त की एहम जरूरत है जमू कश्मीर में मजभी मकामात पर लोग हकुमती सोपीस के तहत हाजरी दे रहे हैं इबादत के दौरान लोगों को सोशल डिस्टंसिंग का खसूसी तोर पर खयाल रखा जा रहा है वबाव में लोग एतियाती तदाबीर पर अमल दरामत करें इसका हर एक मजभब तालीम देता है क्योंकि वबा मजभब, जातपात, उम्र, जिंस नहीं देखती ऐसे में सूफी बुजरगान दीन की अता कियो हुई तालीमात पर अमल पैरा होना वक्त की एहम जरूरत है सूफी ने अपने खयालात रवादारी और इनसानी हमदर्दी से लोगों में ऐसा जूश पैदा किया है जिससे ये तसवुफ की तरफ माईल हो गए हिंदू मुस्लिम सभी कम्यूटी का यहां बहुत भाई चारा है और भाई चारा की साध ही रहेंगे तो जम्हू किश्मीर आगे बढ़ेगा तो ऐसे ही अगर अकेले रहेंगे तो कोई भी नहीं बढ़ पाएगा इसनिये बहुत अच्छा भाईचारा है और ये भाईचारे प्रिश्मीर को पिरवर यानी रिशियों की वादी का खिताब भी हासल है दरसल पीरूं फकीरूं का सलसला अल्लाह रुबल इज्जत की बनाई हुई काइनात से ही शुरू हुआ तब से ही ये सलसला आगे बढ़ता गया और दुनिया को पेगंबरों के बाद इन्ही पीरूं और फकीरूं की दूआ हासल है जिसके बदूलत ये दुनिया काइम दाइम है और जब तक अल्लाह के प्यारे कुरे अर्स पर माजूद है ये दुनिया काइम दाइम रहेगी म्यानि जिन्दगी हुद अंदाज छो जुदा आसान म्योन कावुच पोशिद म्यानि सजदन्वत बंदगी का मेरा अंदाज जुदा होता है मेरा काबा मेरे सजदू में छुपा होता है